अगर आप इंडिया के बाहर जाकर पढ़ाई कर रहे हैं तो ये आपका डिसीजन है। वहां पे आप फंस जाते हैं तो ये इंडियन गवर्नमेंट की गलती नहीं है ना भाई। बाकी अभी तक ऊपर वाले की कृपा से ऐसे कोई रूल बुक में रूल्स नहीं लिखे गए हैं, जैसे चुपचाप सेकुलरिज्म लिख दिया गया था, तुम गए थे अपने पैसों पे पढ़ने, वापस आ रहे हो टैक्स पेयर्स के पैसे पे। तो according to Vishakha ji, war zone में मोदी को खुद आना चाहिए था, इनका हाथ पकड़ना चाहिए था और प्लेन में बिठा के इनको लाना चाहिए था, है ना। हालांकि भाई ने सोर्स भी the wire से लिया है, तो बिना परपंच और प्रोपेगेंडा के वो कैसे छाप देती इस NEWS को। और ये अगर अपनी पॉलिसीज पर बिल्स पे अगर इंप्लीमेंट करना शुरू कर देना तो ये राठी जैसों का अपने आप ही मुंह बंद हो जाए। इनको अभी सिर्फ इसी चीज से फर्क पड़ रहा है कि मोदी जी की फोटो पे कितने रिट्वीट हुए। आप ट्विटर खोल के देखो, मोदी जी काशी चले गए, वहां के फोटो डाल रहे हैं, वो चाय पी रहे हैं, वो खाना खा रहे हैं, वो ढोल। नमस्कारम। तो गाइस आज मैं बात करने वाला हूँ लीडरशिप के बारे में। बेसिकली आप लोगों ने UKRAIN वर्सेस रशिया वाले लफड़े के बारे में जान लिया होगा। इनकेस अगर नहीं जाना तो जाकर मेरी लास्ट वीडियो देख लीजिएगा, उसके बाद आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी। खैर गाइस, जब से UKRAIN वर्सेस रशिया वाला लफड़ा शुरू हुआ है ना, तब से काफी सारे स्टेटमेंट्स हमको देखने को मिल रहे हैं, जिनको मैं अब एक एक करके आपको दिखाने वाला हूँ।
हाँ, जब हमने जब हम लोगों ने बॉर्डर क्रॉस कर लिया उसके बाद हमारी हेल्प हुई, लेकिन उसके पहले कोई हेल्प नहीं थी, ना कॉन्ट्रैक्टर के तरफ से ना हमारी एम्बेसी के तरफ से। जो हमने किया हमने खुद किया।
ये उन INDIAN STUDENTS के स्टेटमेंट से जो UKRAIN में पढ़ने गए थे और वॉर की सिचुएशन में उनको इवैक्यूएट किया गया था। इंडिया आने के बाद उन्होंने कुछ इस तरीके के स्टेटमेंट्स दिए थे।
Yes, in recent, uh, when we first we reached there, there was so much of chaos. People were pushing each other, but uh, later when situation get bad,
अब I know कि इन स्टेटमेंट्स को सुनने के बाद आपके दिमाग में यही बात आ रही होगी कि हमारी जो इंडियन गवर्नमेंट है उन्होंने बच्चों का ध्यान क्यों नहीं रखा, उनको क्यों ढंग से रेस्क्यू नहीं किया गया, क्यों उनको सेफ्टी नहीं दी गई। अब I know कि बहुत सारे लोगों को लगेगा कि मैं इंडियन गवर्नमेंट को डिफेंड कर रहा हूँ, तो ऐसा नहीं है कि मैं इंडियन गवर्नमेंट को डिफेंड कर रहा हूँ। यहाँ पे मैं डिफेंड करने आया हूँ हमारी इंडियन आर्मी को, क्योंकि ये जो ऑपरेशन चल रहे हैं ना, इसमें सिर्फ इंडियन गवर्नमेंट नहीं, हमारी इंडियन आर्मी भी इन्वॉल्व है। और वो जिस लेवल पर काम करके हमारे स्टूडेंट्स को बचा रही है या फिर बोला जाए तो रेस्क्यू कर रही है, वो कोई ऐसा ईजी टास्क नहीं है। इसलिए मेरे को जरूरी होगा ये वीडियो बनाना। अब मैं आपके सामने कुछ फैक्ट्स क्लियर करने वाला हूँ, तो प्लीज इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। आइए शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहली चीज तो मैं आपको ये क्लियर करना चाहूंगा, किसी भी वॉर की कोई गारंटी नहीं होती। ये जो वॉर हो रही है UKRAIN वर्सेस रशिया वाली, इसकी भी कोई गारंटी नहीं थी। हाँ, कुछ इंडिकेशंस थे, लाइक रशियन मिलिट्री ने अपने सोल्जर्स को खड़ा कर दिया था UKRAIN बॉर्डर्स पे, लेकिन आप उससे भी कंफर्म नहीं हो सकते थे कि वॉर होने वाली है, क्योंकि बहुत सारे अमेरिकी न्यूज़पेपर्स ने ये बात छापी थी कि वॉर होने वाली है, और वो NEWS छपने के तीन चार दिन बाद तक कोई वॉर की सिचुएशन नहीं बनी थी। इसको अगर आप और सिंपल समझना चाहते हैं तो ऐसा समझिए, जब पुलवामा अटैक हुआ था उसके बाद इंडियन गवर्नमेंट को काफी ज्यादा ब्लेम किया जा रहा था, लेकिन उन्होंने चुपचाप थोड़ा सा पेशेंस रखा और चुपचाप उठा के स्ट्राइक कर दी। ये वॉर्स भी एयर स्ट्राइक्स वाले पैटर्न पे ही काम करती हैं, ये कब शुरू होंगी कब बंद होंगी किसी को पता नहीं होता। हालांकि आपको एक और फैक्ट बताना चाहूंगा, जैसे ये वॉर की सिचुएशन चालू हुई थी वैसे ही हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने चार से पांच दिन पहले एक नोटिस जारी कर दिया था हमारी इंडियन एम्बेसी ने, जिसमें यह बता दिया गया था कि ये पैनिक सिचुएशन हो चुकी है, वॉर की कंडीशंस बन सकती हैं, जितने भी बच्चे UKRAIN में पढ़ रहे हैं वो वहां से वापस आ जाएं। इंडियन एम्बेसी ने यह नोटिस चार दिन पहले जारी कर दिया था, जिसको सीरियस मान के तकरीबन तकरीबन पैंतालीस सौ से ज्यादा बच्चे इंडिया वापस आ गए थे। ऑन एन एवरेज वहां पर तकरीबन तकरीबन अठारह से बीस हजार स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे, जिनमें से साढ़े चार हजार स्टूडेंट्स इस नोटिस को सीरियस मान के इंडिया वापस आ चुके थे। अब आप इसमें यह नहीं कह सकते कि इंडियन स्टूडेंट की गलती है, गवर्नमेंट ने तो पहले ही अनाउंस कर दिया था तो उनको वापस आ जाना चाहिए था। नहीं, INDIAN STUDENTS ने अपने एक्सपीरियंस को शेयर किया, जिसमें उन्होंने बताया कि जो UKRAIN की यूनिवर्सिटीज हैं उन्होंने ऑनलाइन क्लास लेने से, ऑनलाइन फीस लेने से, ऑनलाइन एग्जाम्स लेने से साफ साफ मना कर दिया था। उन्होंने कहा था कि अगर तुम्हें यूनिवर्सिटी में पढ़ना है तो तुम्हें definitely hundred percent physical attendance देनी पड़ेगी। और यही एक बहुत बड़ा कारण था जिसके कारण बहुत से बच्चे वापस नहीं आ पा रहे थे चाहते हुए भी।
पिछले अड़तालीस घंटों में रूस और UKRAIN की सीमा पर तनाव बेहद बढ़ गया है। दुनिया इस समय इन गतिविधियों को देखकर खासा चिंतित है।
हालांकि इस नोटिस के आ जाने के चार दिन बाद वॉर शुरू हो गई और उसके बाद शुरू हो गया हमारा रेस्क्यू ऑपरेशन, जो कि बहुत ही लार्ज स्केल पे चल रहा है, जिसमें एयरफोर्स भी इन्वॉल्व है। इस ऑपरेशन का नाम है ऑपरेशन गंगा, जिसमें दिन में कई फ्लाइट्स उड़ाई जा रही है और हजारों बच्चों को वापस लाया जा रहा है। इस ऑपरेशन के लिए हमारी इंडियन गवर्नमेंट ने चार सेंट्रल मिनिस्टर्स को UKRAIN बॉर्डर्स पे भेजा हुआ है ताकि वो सेफली इन बच्चों को वापस ला सकें और जो भी वहां पे कंडीशंस चल रही है उनको वो खुद मॉनिटर कर सकें।
एक एक नागरिक को वापस अपने मातृभूमि में हम लोग सुरक्षित रख के ही चैन की सांस लेंगे। बहुत बहुत आप लोगों का स्वागत प्रधानमंत्री जी की तरफ।
अब मैं जो बातें बोलने वाला हूँ वो थोड़ी सी टॉक्सिक लग सकती है, लेकिन वो एक्चुअली में थोड़े से फैक्ट्स हैं जो आपको जानना जरूरी है। अगर आप इंडिया के बाहर जाके पढ़ाई कर रहे हो तो डेफिनेटली आप सही कर रहे हो, क्योंकि इंडिया का जो सिस्टम है, एजुकेशन सिस्टम है, बहुत ही ज्यादा घटिया है, जिसकी मैं बहुत पहले ही बात कर चुका हूँ। अगर आप इंडिया के बाहर जाकर पढ़ाई कर रहे हो तो ये आपका डिसीजन है। वहां पे आप फंस जाते हैं तो ये इंडियन गवर्नमेंट की गलती नहीं है ना भाई। बाकी अभी तक ऊपर वाले की कृपा से ऐसे कोई रूल बुक में रूल्स नहीं लिखे गए हैं, जैसे चुपचाप सेकुलरिज्म लिख दिया गया था कि भैया अगर कोई फंस जाए तो आपको लेके ही आना पड़ेगा, ऐसा कोई रूल नहीं है। ये गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी उठा रही है, गवर्नमेंट ड्यूटी कर रही है, तो सिर्फ और सिर्फ इंसानियत के नाते। अब अगर तुम अपना एटीट्यूड इस बात पर दिखा रहे हो कि गवर्नमेंट जो है वो ढंग से काम नहीं कर रही, तो तुम्हारा एटीट्यूड बिल्कुल गलत है भाई। तुम गए थे अपने पैसों पे पढ़ने, वापस आ रहे हो टैक्स पेयर्स के पैसे पे, और उसके बाद भी तुम ग्रेटफुल नहीं हो, हमारी आर्मी को फॉर ग्रांटेड में ले रहे हो। I don't know कि ये स्टूडेंट जो अपना एरोगेंस दिखा रहे हैं वो चाहते क्या है। क्या चाहते हो कि मोदी और अमित शाह खुद UKRAIN में जाएं, वहां से एक एक बच्चे का हाथ पकड़े और उसको प्लेन में बिठा के वापस यहाँ लेके आए? ये पॉसिबल नहीं है भाई। ये सरकास्टिकली नहीं, मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, ये पॉसिबल नहीं है। अगर ये बात तुम्हें सरकास्टिकली लग रही है ना तो मैं तुम्हें थोड़ा और फैक्चुअली होकर समझा देता हूँ, इंटेलेक्चुअल होकर समझा देता हूँ। तुम्हारी फैंटेसी पूरी करने के लिए मोदी और अमित शाह UKRAIN जा सकते हैं, डेफिनेटली जा सकते हैं, लेकिन पता है वहां जाने के लिए वॉर जोन से तुमको रेस्क्यू करने के लिए उसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा? UKRAIN का सपोर्ट करना पड़ेगा, उसके साथ स्टैंड लेना पड़ेगा। और आज की डेट में इंडिया ने किसी का स्टैंड नहीं लिया, वो एकदम न्यूट्रल खड़ा हुआ। और यही रीजन है, सिर्फ यही रीजन है कि रशिया बॉर्डर्स पे जो रशिया के मिलिट्री सोल्जर्स हैं वो इंडियन फ्लैग पकड़े हुए स्टूडेंट्स को अपने हाथों से रेस्क्यू करके बॉर्डर क्रॉस करवा रहे हैं, दूसरी कंट्रीज को नहीं। अगर आज मोदी UKRAIN को सपोर्ट कर देगा ना तो पुतिन तुम्हारे लिए छह घंटे वॉर नहीं रोकेगा, ना तुम्हारे बच्चों को रेस्क्यू करने की परमिशन देगा, वो डायरेक्ट अटैक करेगा। और अटैक में क्या होता है तुम्हें बताने की जरूरत नहीं है। आज UKRAIN में सारी फ्लाइट्स बंद है, अगर इंडिया सपोर्ट भी कर दे तो तुम उड़ के आ पाओगे या बॉर्डर क्रॉस कर पाओगे? बॉर्डर किसके पास क्रॉस करोगे? रशिया को ना। रशिया तो वैसे ही नाराज हो जाएगा अगर तुम UKRAIN को सपोर्ट करोगे तो तुम उसके लिए बन जाओगे हॉस्टेज। ये बहुत ही जियोपॉलिटिकल चीज है, मैं तुमको बोल रहा हूं, जो कॉमन सेंस होना चाहिए तुम्हें समझने का। आज गवर्नमेंट इस वाले मुद्दे पे एकदम शांत होकर अपने बच्चों को आराम से निकाल रही है, जो कि एकदम सही और बहुत बढ़िया काम है, नो डाउट। लेकिन अगर मैं आपको डायरेक्टली ये चीज बताऊंगा तो डेफिनेटली मैं आपको गोदी यूट्यूबर लग सकता हूं, हो सकता है कि आपको लगे कि बिका हुआ है इसीलिए ऐसी बात कर रहा है। इसीलिए मैं आपको कुछ इंडिया के बाहर के फैक्ट्स बताता हूँ, क्योंकि इंडियन फैक्ट्स सुनने के बाद तो तुम्हें यही लगता है कि ऑफ इंडिया ने छाप दिया होगा, SAMRAT BHAI ने पढ़ दिया होगा, हो गया गोदी वाला काम। मैं तुम्हें इंडिया के अलावा जो देश है ना उनके स्टेटमेंट पढ़ के सुनाता हूँ जो बाहर के MEDIa ने छापी है, ताकि ताकि तुम्हारे डाउट्स क्लियर हो सके। तो आओ तुम्हें एक एक स्टेटमेंट पढ़ के सुनाता हूँ। सबसे पहले मैं तुम्हें यू एस गवर्नमेंट का स्टेटमेंट पढ़ के सुनाता हूँ word by word. U S government will not be Able to evacuate a citizen from Ukraine. Means U S government ने साफ साफ कह दिया कि हम अपने बच्चे को एवैक्यूएट नहीं कर सकते, हमारे जो स्टूडेंट्स वहां पे फंसे हम उनको रेस्क्यू नहीं कर सकते, that's it. Same का सेम स्टेटमेंट जर्मनी ने भी दिया है, यू के ने भी दिया है और फ्रांस ने भी दिया है, सेम स्टेटमेंट है। इन सारे सो कॉल्ड सुपर पावर देशों ने साफ मना कर दिया कि हम अपने बच्चों को नहीं बचा सकते। आओ तुम्हें ब्रिटिश गवर्नमेंट का भी स्टेटमेंट पढ़ के सुना देता हूँ। ब्रिटिश गवर्नमेंट ने साफ साफ अपने नोटिस जारी करके बताया था कि जो बच्चे UKRAIN में फंस गए वो अभी के अभी वहां से निकल जाए, इन केस अगर जंग हो गया, I mean war हो गया, तो हम तुम्हारी हेल्प नहीं कर पाएंगे। ये ब्रिटिश गवर्नमेंट का ऑफिशियल स्टेटमेंट है। अब ऐसा नहीं कि सारे स्टूडेंट्स हमारी मिलिट्री को या हमारी गवर्नमेंट के एफर्ट्स को फॉर ग्रांटेड में ले रहे हैं, बहुत से स्टूडेंट्स है जो इसको अप्रिशिएट भी कर रहे हैं, लेकिन आपको उन स्टूडेंट्स की वीडियोस देखने को नहीं मिलेंगी। क्यों? क्योंकि प्रोपेगेंडा नहीं फैलेगा ना, प्रोपेगेंडा इन स्टूडेंट्स से फैलेगा। जैसे कि मैं आपको एक वीडियो और दिखाता हूँ, इन मैडम का नाम है VISHAKHA और ये भी UKRAIN में फंस गई थी। एक बार इनका स्टेटमेंट सुन लो।
हम अभी यहाँ आए जिसको बोला जा रहा है इवैक्यूएशन। I don't know, यहाँ पे सब में से अग्री करेंगे ही इस बात पे, इसको इवैक्यूएशन का नाम दिया गया है। पर आप एक बात बताइए, जो कंट्री ऑलरेडी सेफ थी रोमानिया, वहाँ से आप हमें फ्लाइट से यहाँ लेकर लेकर आए, आप इसको इवैक्यूएशन कैसे बोल रहे हो?
तो according to Vishakha ji, war zone में मोदी को खुद आना चाहिए था, इनका हाथ पकड़ना चाहिए था और प्लेन में बिठा के इनको लाना चाहिए था, है ना। ये कॉमन सेंस है जो अनपढ़ आदमी बता सकता है कि दूसरी कंट्री में अगर वॉर चल रही है तो उस वॉर जोन में जाके आप कुछ नहीं कर सकते जब तक आप उस कंट्री का साथ नहीं दे रहे। इंडियन गवर्नमेंट चुप रह के एक तरीके से रशिया का ही साथ दे रही है और उस बीच तुम क्या चाह रहे हो कि वॉर जोन में तुम्हें जाया जाए, बचाया जाए। ये मतलब ये जो वॉर हुई है ये भी इंडियन गवर्नमेंट की गलती है, तुमको नहीं बचाया जा रहा ये भी गवर्नमेंट की गलती है, तुम ढंग से रेस्क्यू नहीं हो पा रहा ये भी गवर्नमेंट की गलती है, तुमको घर तक नहीं पहुंचा रहा ये भी गवर्नमेंट की गलती है। सही है भाई। अगर आज की डेट में हमारे फॉरेन रिलेशन अच्छे नहीं होते ना मैडम, तो ये जो रशियन मिलिट्री ने जो आपका हाथ पकड़ के आपको बॉर्डर क्रॉस करवा रही है, घंटा नहीं करवाने दे। आपके सामने फैक्ट्स है कि पाकिस्तानी स्टूडेंट्स इंडियन फ्लैग हाथ में लिए हुए हैं सिर्फ बॉर्डर क्रॉस करने के लिए। आपके सामने फैक्ट है कि तुर्किश स्टूडेंट, जी हाँ, तुर्की खलीफा, वहां के स्टूडेंट इंडियन फ्लैग लिए हुए हैं सिर्फ बॉर्डर क्रॉस करने के लिए। और तुम शर्म आना चाहिए तुमको यार, शर्म आना चाहिए इन एफर्ट्स की। मैं नहीं कह रहा कि तारीफ करो, बट एटलीस्ट थोड़ा तो एक्सेप्ट करो कि गवर्नमेंट कुछ कर रही है। हालांकि मैं VISHAKHA जी पे ज्यादा गुस्सा नहीं हूँ क्योंकि मैडम जिस परिवार से आती हैं, मैं फैमिली पे अटैक नहीं कर रहा। VISHAKHA जी की जो मदर है ना, वो कांग्रेस की लीडर है।
का जो सवाल था पहला कि राहुल गांधी ने मेरा वीडियो ट्वीट करा है और मेरी मम्मी जो कि कांग्रेस में है, इन दोनों का कोई लेना देना नहीं है मैम।
और VISHAKHA जी एक बात हमेशा याद रखना, जिनके खुद के घर कांच के होते हैं ना, वो दूसरों के घरों पे पत्थर नहीं फेंकते। आपकी मम्मी की जो गवर्नमेंट रही थी ना दो हज़ार ग्यारह में कांग्रेस, जब लीबिया पे अमेरिका ने हमला किया था तो उस टाइम पे उस टाइम पे इंडिया के बाहर के MEDIa पोर्टल्स ने यह खबर छापी थी कि जो इंडियन गवर्नमेंट है वो अपने बच्चों को ढंग से रेस्क्यू नहीं कर रही है, वो डिले कर रही है अपने बच्चों को रेस्क्यू करने से, जिससे हो सकता है कि उनके बच्चों की जान चली जाए। ये इंडियन MEDIa ने नहीं छापा था दो हज़ार ग्यारह में, ये बाहर के MEDIa ने छापा था, जिसको आप अपना सो कॉल्ड समझ रहे हैं क्या कहना चाह रहा हूँ, वो मानते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स हैं जिनने इंडिया में आके इंडियन गवर्नमेंट की तारीफ करी, हमारी मिलिट्री की तारीफ करी, हमारी एयर फोर्सेस की तारीफ करी, लेकिन उनकी क्लिप्स आपको देखने को नहीं मिलेंगी। आपको देखने को मिलेंगे इन VISHAKHA जी की क्लिप। आपको दो दो बार इंटरव्यू देखने मिलेगा VISHAKHA जी का। आपको VISHAKHA जी के स्टेटमेंट एज अ NEWS छपते हुए दिखेंगे the alt news पे, the wire पे। आपको VISHAKHA जी दिखेंगे दूसरों की वीडियो, अरे फक, DHRUV RATHEE जी की वीडियोस में।
कोई इंडियन खारकीव के शहर में फंसा हुआ है तो पोलैंड का बॉर्डर वहां से करीब सात सौ आठ सौ किलोमीटर दूर है, वहां तक कैसे पहुंचा जाए?
ये बहुत मुश्किल है।
हम रोमेनिया से लाया गया है तो हम तो जनरल फ्लाइट बुक करके भी सर हम आ जाते।
अब राठी जी आपने इनको इतने अच्छे से फीचर कर रखा था, थोड़ा सा रिएक्शन तो आपके ऊपर देना बनता है। तो चलिए अब राठी जी के ऊपर थोड़ा सा रिएक्शन दे दें, लेकिन उससे पहले तुम मुझे ये बता दो शॉपिंग वॉपिंग करने में इंटरेस्टेड हो या नहीं हो। अब I know कि होली आ रही है तो डेफिनेटली शॉपिंग करते होगे और ऑनलाइन तो करते ही होगे एक सौ एक परसेंट। अब अगर तुम ऑनलाइन शॉपिंग करो और CashKaro को यूज नहीं कर रहे हो तो बेवकूफ हो भाई तुम। गाइस अगर तुम ऑनलाइन शॉपिंग करते हो अमेज़न से, मिंत्रा से, एजियो से, तो तुम CashKaro को यूज करना मत भूलना, क्योंकि अगर तुम CashKaro के थ्रू शॉपिंग करोगे तो तुमको मिलेंगे अच्छे खासे कैशबैक्स और रिवॉर्ड। और CashKaro से जो तुम्हें कैशबैक मिलता है ना वो रियल कैश होता है, जिसको तुम अपने अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हो या फिर अमेज़न गिफ्ट वाउचर में कन्वर्ट कर सकते हो। CashKaro इंडिया का बिगेस्ट कैशबैक ऐप है जिसको फंड किया है माननीय श्री रतन टाटा जी ने। और मैं अब तुम्हें बताऊंगा दो सिंपल स्टेप जिससे तुम सीख जाओगे CashKaro को यूज करना। तो सबसे पहले डिस्क्रिप्शन में जो लिंक दी गई उस पर क्लिक करो और ऐप को डाउनलोड कर लो, या फिर Playstore Apple store दोनों में से किसी पे भी जाकर डाउनलोड कर लो और मेरा कोड यूज कर लेना SAMRAT ट्वेंटी फाइव। जैसे तुम अपना अकाउंट बनाओगे तुमको मिल जाएगा पच्चीस रुपए इंस्टेंट यूं। उसके बाद कोई वेबसाइट सर्च करो, जैसे मैंने ये कर ली, उसके बाद इस ऑरेंज बटन पर क्लिक करना, इससे क्या होगा तुम्हारा कैशबैक एक्टिवेट हो जाएगा। उसके बाद जैसे सिंपली शॉपिंग करते हैं वैसे शॉपिंग करो। और आप बताना चाहूंगा सी ओ डी भी अवेलेबल है, तो टेंशन मत लो। जैसे तुम लोग चीजें परचेस कर लोगे उसके बाद जाना अपने my earning section पे CashKaro के, वहां पे तुम्हें तुम्हारा जो कैशबैक है वो रिफ्लेक्ट होना शुरू हो जाएगा। उसके जो तुम्हारा अमाउंट होगा कैशबैक का उसको तुम अपने अकाउंट में या फिर अमेज़न गिफ्ट वाउचर में कन्वर्ट कर सकते हो। तो लिंक डिस्क्रिप्शन में CashKaro का Signup करो और भाई शॉपिंग करो, क्या मुंह देख रहे हो। चलिए अब आइए राठी जी के ऊपर थोड़ा सा रिएक्शन देते हैं।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एक वेबिनार एड्रेस कर रहे थे जहां पर उन्होंने सवाल उठाया कि INDIAN STUDENTS क्यों बाहर जाते हैं ऐसे छोटे छोटे देशों में अपनी मेडिकल एजुकेशन करने के लिए, जहां पर उन्हें भाषा समझ में नहीं आती। उन्होंने कहा कि प्राइवेट सेक्टर को एक बड़ा रोल निभाना पड़ेगा यहां पर इंडिया के अंदर मेडिकल एजुकेशन को डेवलप करने के लिए। क्या ये सरकार की गलती नहीं है कि सरकार ने यहां पर सफिशिएंट सीट्स नहीं रखी? जब देश में डॉक्टर्स की कमी है तो ऑब्वियसली सीट्स को भी बढ़ाना है और एजुकेशन इंस्टीट्यूशन को भी डेवलप करना है, जो कि सरकार ने नहीं किया। तो ऐसा क्यों कि स्टूडेंट्स पर ब्लेम डाला जाए जब वो बाहर पढ़ने का ऑप्शन चूज करते हैं?
भाई यार क्या पोर्ट्रे कर रहा है ये उनके सेमिनार को, सीरियसली। मैं ना आपको ये पूरा स्टेटमेंट सुनाता हूं मोदी जी का, उसके बाद फिर अपन डिस्कस करेंगे कि ये किस तरीके से पोर्ट्रे किया जा रहा है। पहले आप ये पूरा मोदी जी का स्टेटमेंट सुन लो।
आज हमारे बच्चे पढ़ने के लिए, खास करके मेडिकल एजुकेशन के लिए, दुनिया के छोटे छोटे देशों में जा रहे हैं। वहां लैंग्वेज भी प्रॉब्लम है, फिर भी जा रहे हैं। देश का अरबों खरबों रुपया बाहर जा रहा है। क्या हमारे प्राइवेट सेक्टर बहुत बड़ी मात्रा में इस फील्ड में नहीं आ सकते? क्या हमारी राज्य सरकारें इस प्रकार के काम के लिए जमीनों को देने में उम्दा नीतियां नहीं बना सकती हैं, ताकि अधिकतम डॉक्टर्स हमारे यहाँ तैयार हो, पैरामेडिक्स तैयार हो? इतना ही नहीं, हम दुनिया की मांग पूरी कर सकते।
पूरे स्टेटमेंट में कहीं से कहीं तक लगा कि मोदी जी स्टूडेंट्स को गरिया रहे हैं, पूरे स्टेटमेंट में मोदी जी गरिया रहे हैं हमारी स्टेट गवर्नमेंट्स को, प्राइवेट सेक्टर्स को। लेकिन उसके बाद भी दुग्गल साहब किस तरीके से पोर्ट्रे कर रहे हैं।
तो ऐसा क्यों कि स्टूडेंट्स पर ब्लेम डाला जाए जब वो बाहर पढ़ने का ऑप्शन चूज करते हैं?
हालांकि भाई ने सोर्स भी the wire से लिया है, तो बिना परपंच और प्रोपेगेंडा के वो कैसे छाप देती इस NEWS को।
अब मैं यहां पर आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अगर आपको एम्स में मेडिकल की पढ़ाई करनी है तो पूरी कोर्स की फीस आपके लिए पच्चीस हजार रुपए के आसपास पड़ेगी। लेकिन इंडिया के अंदर अगर किसी प्राइवेट कॉलेज के अंदर आपको मेडिकल की पढ़ाई करनी है तो आपकी कॉस्ट एक करोड़ रुपए के आसपास तक आ सकती है। अगर UKRAIN में जाना INDIAN STUDENTS के लिए सस्ता पड़ रहा है तो क्यों नहीं वो जाएंगे वहां पर पढ़ाई करने के लिए?
गाइस मैंने अपनी सोवियत यूनियन वाली वीडियो में इस बारे में डिस्कस किया था कि जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है वो एजुकेशन सिस्टम को नहीं चेंज कर रही, और मैं खुद इस चीज से एग्री करता हूं कि बच्चों को बाहर जाना एक मजबूरी हो जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि हम दूसरी साइड को भूल जाए। इंडियन गवर्नमेंट ने डेवलपमेंट किया है। नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर दो हज़ार चौदह तक इंडिया में टोटल तीन सौ सत्तासी मेडिकल कॉलेजेस हुआ करते थे, याद रखिएगा नंबर को तीन सौ सत्तासी, और दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बाईस के बीच टोटल पाँच सौ छियानवे हो चुके हैं। मतलब तकरीबन तकरीबन चौवन परसेंट से ज्यादा कॉलेजेस बढ़ चुके हैं सात सालों में। साथ ही साथ आपने बात करी थी दुग्गल साहब एम्स की,
अब मैं यहां पर आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अगर आपको एम्स में मेडिकल की पढ़ाई करनी है तो पूरी कोर्स की फीस आपके लिए पच्चीस हजार रुपए के आसपास पड़ेगी।
नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर दो हज़ार चौदह तक इंडिया में टोटल सात एम्स थे और लास्ट सेवन इयर्स में दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार बाईस के बीच टोटल बाईस एम्स हो चुके हैं। और एक और फन फैक्ट बताता हूं राठी जी आपको, लास्ट तीन मंथ में बीस से ज्यादा नए मेडिकल कॉलेजेस खुल चुके हैं इंडिया में। मैं आज भी इंडियन गवर्नमेंट के डेवलपमेंट्स को सपोर्ट करता हूं, डेफिनेटली सपोर्ट करता हूं, लेकिन मैं ये भी मानता हूं साथ ही साथ कि जो इंप्लीमेंट्स की पॉलिसीज होती है ना हमारी इंडियन गवर्नमेंट की, वो एकदम बर्बाद होती है, घटिया होती है। ये सी एल आई आज तक इंप्लीमेंट नहीं कर पाई, या एन ई पी आज तक इंप्लीमेंट नहीं कर पाए, एन आर सी you see सी ये छोड़ ही दो, ये जो भी बिल्स बनाते हैं बस वो बना देते हैं ना, उसको इंप्लीमेंट करते हैं ना उसको आगे बढ़ाते हैं। जैसे किसान बिल बनाया था, वापस ले लिया ना। मैं पहले भी बोल चुका हूं इंडियन गवर्नमेंट को सिर्फ दो ही काम आते हैं, बिल बनाना और बिल वापस लेना, ना इंप्लीमेंट करना आता है ना उसके ऊपर काम करना आता है। और ये अगर अपनी पॉलिसीज पर और बिल्स पे अगर इंप्लीमेंट करना शुरू कर देना तो ये राठी जैसों का अपने आप ही मुंह बंद हो जाए। ये इंडियन गवर्नमेंट खुद अपने हाथों से अपनी बेइज्जती करवाती है और रही सही कसर I T cell ये करवा देते हैं। मतलब इतने सीरियस एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं इंडियन एयरफोर्सेस पे, इंडियन गवर्नमेंट पे, और उसके बाद भी इन I T सेलों को देखो, आप ट्विटर खोल के देखो, मोदी जी काशी चलेगा, वहां के फोटो डाल रहे हैं, वो चाय पी रहे हैं, वो खाना खा रहे हैं, वो ढोल, इनको एलिगेशन से घंटा फर्क नहीं पड़ता। इनको अभी सिर्फ इसी चीज से फर्क पड़ रहा है कि मोदी जी की फोटो पर कितने रीट्वीट हुए। हालांकि इसमें इनकी गलती नहीं है, जब तक ये नंबर्स नहीं दिखाएंगे कि भैया ये देखो हमने इतने रीट्वीट्स करा दिए, तब तक भैया इनकी इज्जत नहीं होगी ना। तो ये सही काम कर रहे हैं वैसे एक तरीके से, इनके पर्सपेक्टिव से देखा जाए तो एकदम सही कर रहे हैं। I know guys कि जो चीज मैं आपको समझा रहा हूँ ये समझाने का काम बीजेपी I T cell का है, लेकिन वो नहीं कर पाती, इसलिए मुझे करना पड़ रहा है, क्योंकि फैक्ट जानना जरूरी है भाई। नाइनटीन फोर्टी सेवन से लेकर दो हजार चौदह तक पोस्ट ग्रेजुएशन में टोटल बयासी हजार पांच सौ सीट्स थी, जो बढ़कर डेढ़ लाख हो गई। रही बात राठी जी ने जैसे एक मुद्दा और उठाया था कि जो फीस है प्राइवेट कॉलेजेस की वो बहुत ज्यादा है,
लेकिन इंडिया के अंदर अगर किसी प्राइवेट कॉलेज के अंदर आपको मेडिकल की पढ़ाई करनी है तो आपकी कॉस्ट एक करोड़ रुपए के आसपास तक आ सकती है। अगर UKRAIN में जाना INDIAN STUDENTS के लिए सस्ता पड़ रहा है तो क्यों नहीं वो जाएंगे वहां पर पढ़ाई करने के लिए।
जो कि एकदम सही मुद्दा है, लेकिन राठी जी शायद इंडिया में रहते नहीं है तो इधर के बारे में पता नहीं होगा, और अगर पता हुआ तो शायद बताना नहीं चाहते होंगे। लास्ट ईयर अक्टूबर में एजुकेशन मिनिस्ट्री ने इस सवाल को उठाया था कि जो प्राइवेट कॉलेजेस है उनकी फीस इतनी ज्यादा क्यों, और इन फीस चार्जेस को कम करने के लिए कमेटी बनाई गई थी जिनने काफी सारे सजेशंस दिए थे, जिसके चलते गाइडलाइन तैयार हुई और आज की डेट में ये रूल आने वाला है जो अगले सेशन से आपको दिखने मिल जाएगा। अब ये रूल क्या है ये भी मैं आपको थोड़ा सा एक्सप्लेन करके बता देता हूँ। जितने भी प्राइवेट कॉलेजेस हैं उनकी फिफ्टी परसेंट जो सीटें होंगी वो गवर्नमेंट कॉलेज की फीस बराबर ही होंगी। मतलब मान के चलो गवर्नमेंट कॉलेज में अगर एक सीट की फीस सौ रुपए और प्राइवेट कॉलेज में एक लाख रुपए, तो प्राइवेट कॉलेज को अपनी फिफ्टी परसेंट सीट्स की कीमत सौ रुपए ही रखनी पड़ेगी, जो गवर्नमेंट का प्राइस होगा या गवर्नमेंट की जो फीस होगी उस अकॉर्डिंग। तो ये जो रूल है ये इसी साल दिसंबर में बना है, अगले सेशंस में आपको दिखना चालू हो जाएगा। तो ऐसा नहीं कि गवर्नमेंट सोच नहीं रही, डेफिनेटली कर रही है बस, लेकिन वही अभी ये <laughs> जैसा मैंने अभी तो बोला कि इंप्लीमेंट नहीं करती, अब मैं कह, कह नहीं सकता कि ये चीज भी इंप्लीमेंट होगी या नहीं होगी, लेकिन हाँ ये कि पॉलिसीज बना रही है, डेफिनेटली पॉलिसीज पर बहुत अच्छा काम कर रही है, पर इंप्लीमेंट नहीं हो रही। जो जो सच है वो सच है भाई।
जब आप अपने टीवी स्क्रीन पर NEWS फ्लैश होते हुए देखेंगे, शायद आपको यह दिखाने की कोशिश करी जाए कि ये नंबर्स कोई टैली काउंट की तरह है, कोई क्रिकेट स्कोर की तरह है कि इतने यूक्रेनियंस मारे गए, इतने रशियंस मारे गए।
नो डाउट ये चीज राठी ने बहुत अच्छी कही कि जो इंडियन MEDIa है उसे घंटा फर्क नहीं पड़ता, वो इतनी ज्यादा इनसेंसिटिव हो चुकी है कि वो नंबर्स को सिर्फ नंबर्स की तरह समझ रही है। मतलब कोई मर रहा है और उसके नंबर्स को नंबर ही मान रही है कि दो मर गए, चार मर गए, आठ मर गए। और इन लोगों ने आपका माइंडसेट भी ऐसा कर दिया ना कि आपको भी ये नंबर ही लग रहे होंगे, लेकिन जब आप एक बार खुद पे लेके देखो, भगवान ना करे ऐसा किसी के घर में हो, लेकिन एक बार पर्सनल लेके देखो, तुम्हारे घर में तुम्हारा एक ही बाप होगा, एक ही माँ होगी, दो भाई होंगे, एक ही बच्चा है, दो बच्चे होंगे। तुम एक बार इन नंबर्स को अपने ऊपर लेके देखो, अगर तुम्हारे घर से जाएगा एक तो वो तुम्हारे लिए कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। समझ रहे हो मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? मैं और ज्यादा क्लियर नहीं समझाना चाहता, बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो जाएगा। तो तुम सिर्फ एग्जांपल लेके देखो एक बार अपने ऊपर। और ये इंडियन MEDIa इस तरीके से दिखा रही है पांच मर गए, दस मर गए। सीरियसली इनको थोड़ी सी भी शर्म नहीं है। अगर थोड़ी सी भी शर्म होती ना तो हर्षा का केस अभी अभी क्या था, पूरी तरीके से उसको इंडियन MEDIa से गायब कर दिया गया है। क्यों पता नहीं। हर्षा इंडिया का लड़का था जिसकी लिंचिंग कर दी गई, मर गया, उसके बारे में डिस्कस नहीं कर रही है लोग, उसका मुद्दा हटा देते हैं और वहां पे बात क्या करते हैं कि UKRAIN में ऐसा हो गया। सीरियसली इस बात पे मैं राठी के साथ हूं, हंड्रेड परसेंट साथ हूं। अब I know कि लास्ट ओपिनियंस पे आते हैं, मैं वॉर को कभी सपोर्ट नहीं करता, लास्ट वीडियो में बोला था, इस वीडियो में बोल रहा हूँ, क्योंकि वॉर में सिविलियंस मरते हैं, आर्मी वाले मरते हैं। आप अपनी इंडियन आर्मी से प्यार करते हो तो आप समझिए कि जो रशिया वहां पे भी आर्मी है, वहां पे भी उनका घर होगा, परिवार होगा, और वो लोग वॉर में मरते हैं, सिविलियंस मरते हैं, बहुत सारी बहुत सारी जनहानि होती है भाई। नो डाउट वॉर को कभी कोई सपोर्ट नहीं कर सकता, मैं अपने दिल से कभी सपोर्ट नहीं कर रहा। रही बात स्टैंड की, तो मैं पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि मैं क्यों स्टैंड कर रहा हूँ रशिया के साथ। अब I know कि आप लोगों के मन में एक ही बात आ रही होगी कि जो वॉर शुरू करता है वही गलत होता है, ये अपने आप ही माइंडसेट बन जाता है हम लोगों का, क्योंकि वॉर शुरू करने वाला बाय डिफॉल्ट हमारे लिए गलत हो जाता है, और छोटा देश गलती करने के बाद भी हमारे लिए सही, क्योंकि हम कमजोर का साथ देते, सिंपैथी आ जाती है हमारे अंदर उसके लिए। लेकिन कई बार ऐसी सिचुएशंस होती है ना जिसको आप समझ ही नहीं सकते। फॉर एग्जाम्पल इंडिया के बाहर के लोग जो हमारा पी ओ के वाला मैटर क्या उसको समझ पाएंगे? नहीं समझ पाएंगे। अगर इंडिया कल अटैक कर दे तो वो क्या बोलेंगे, इंडिया पावरफुल है इसलिए उन्होंने अटैक कर दिया, जबकि हम जानते हैं कि पी ओ के हमारे लिए क्या है। वो ऐसी बॉर्डर बना रहा है पाकिस्तान जो हमारे सिविलियंस के लिए भी गलत हो सकती है, उनकी जान को भी खतरा हो सकता है। तो हमें जरूरी है अपनी बॉर्डर्स को सिक्योर करना। लेकिन इस चीज का नैरेटिव क्या बन जाएगा, ताकतवर देश ने कमजोर देश के ऊपर हमला कर दिया। सेम ऐसे ही नैरेटिव आपको बलोच के ऊपर भी दिख जाएगा। बलोचिस्तान के जो हिंदूज हैं, बलोचिस्तान के जो मुस्लिम्स हैं, जो आजादी चाहते हैं लेकिन उनको आजादी नहीं मिल रही है, उल्टा उनको टॉर्चर किया जा रहा है। कल को कोई देश उनके सपोर्ट में आ जाएगा तो ये जो रशिया वाला मुद्दा है वही शुरू हो जाएगा। चाइना में उधर मुस्लिम्स के साथ क्या हो रहा है बताने की जरूरत नहीं, उनकी दाढ़ी काटे जा रही है, कपड़ों के साथ इतनी बदतमीजी की जा रही है जिसकी कोई हद नहीं। और मैं बिल्कुल सपोर्ट नहीं करता। बहुत लोग बोलते हैं ना एंटी है, नहीं हूं भाई, बिल्कुल एंटी नहीं हूं। मुझे खुद तरस आता है वहां के मुस्लिम्स के ऊपर कि बहुत ज्यादा गलत हो रहा है उनके साथ। अगर आज के डेट में कोई दूसरी कंट्री उनको सपोर्ट करना चाहेगी तो डेफिनेटली बोल देंगे भैया बड़ा देश आ गया, छोटे देश, छोटा का चाइना तो नहीं, लेकिन एक मुद्दा बन जाएगा। तो आप समझ सकते हैं कि आप वॉर की सिचुएशन को डेफिनेटली मान ही नहीं सकते, समझ ही नहीं सकते कि क्या एक्चुअल कंडीशन होगी। तो प्लीज इंटरनेट पे देख के अपना ओपिनियन ना बनाए, आप जियोपॉलिटिक्स के बारे में थोड़ा पढ़िए, थोड़ा समझिए, मेरे वीडियोस देखिए, और भी मेरे से बहुत ज्यादा टैलेंटेड लोग हैं उनके वीडियोस देखिए, ताकि आपका ओपिनियन सही बन पाए। एक तरीके के वीडियोस देखेंगे डेफिनेटली आपका ओपिनियन गलत ही बन जाएगा। रही बात गलती की, तो इसमें ना मैं UKRAIN की गलती मानता हूं ना मैं रशिया की गलती मानता हूं। गलती मानता हूं मैं सीधी सीधी यू एस की, जिसने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, देश बर्बाद करके रख दिए, लीबिया, सीरिया, मैं कितने नाम गिनाऊं आपको। आज की डेट में ना नाटो खड़ा हो रहा है ना यू एस खड़ा हो रहा है, बर्बाद कौन हो रहा है? UKRAIN. In case in case कल को ये यू एस सपोर्ट करने भी जाएगा ना तो ये बर्बाद रशिया को और UKRAIN को ही करके आएगा, खुद को कुछ नहीं करेगा। ये यूनाइटेड नेशन के झक मारने बनाया गया है। पी ओ के वाले मुद्दे पर उंगली करने आएंगे, इसके अलावा इनसे घंटा कुछ नहीं उखड़ता। और आज ये बहुत बड़ा एग्जाम्पल बन गया इंडिया के लिए भी कि बिना सोचे समझे यूनाइटेड नेशन क्या बोल रहा है, नाटो क्या बोल रहा है, यू एस, बिना सोचे समझे आप अपना काम कीजिए, आप डेफिनेटली सक्सेस हो जाएंगे। क्योंकि ये वो लोग हैं जो कहते हैं ना सिर्फ मुजरा देखने जानते हैं, ये वो मुजरा देखने ही वाले हैं और कुछ नहीं। बाकी आप लोग ज्यादा टेंशन मत लीजिए, टेंशन लेना तो दस तारीख का लीजिए, इलेक्शन शायद खत्म हो गए होंगे जब तक ये वीडियो मैं बनाऊंगा। तो आप में से जो लोग यू पी के हैं, पंजाब के हैं, मणिपुर के हैं, गोवा के हैं, जो वहां के लोकल्स हैं, वो प्लीज कमेंट में अपना ओपिनियन दें कि भाई वहां पर किसकी सरकार बन रही है, ताकि लोग कमेंट पढ़ सकें और उनको सही ग्राउंड रिपोर्ट मिल पाए। तो इससे क्या रहेगा, आप लोग बायस्ड नहीं है, तो आप लोग जो ओपिनियन देंगे तो डेफिनेटली लोगों के काम आएगा। तो अगर आप लोग इन्हीं स्टेट से हैं तो प्लीज ओपिनियन दीजिए, बाकी स्टेट से हैं तो वीडियो कैसा लगा ये बताइए। बाकी वीडियो को शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, CashKaro को Download करना मत भूलना। SAMRAT ट्वेंटी फाइव जरूर यूज कर लेना, चाहे लिंक से क्लिक कर लो या Playstore और एप्पल स्टोर से Download कर लो। SAMRAT ट्वेंटी फाइव यूज करना मत भूलना और प्लीज कर लो Download, कैश करो, शॉपिंग करो। Love you.